अभी क्या हुआ, no Maoist including six women जो है ये दंतेवाड़ा में एक ऑपरेशन के तहत में यहाँ पर इनकी जान चली गई। ये लोग होते कौन है, निकल कर कहां से आते हैं? पुराने समय में आप लोगों ने देखा होगा अमरीश पुरी की मूवी आया करती थी, जो वुमेन माओइस्ट हैं वो काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर देखने को मिली। तो सिक्योरिटी फोर्स ने यहाँ पर थ्री वुमेन को भी यहाँ पर गन डाउन किया इन पर्टिकुलर रीजन के अंदर में। तो ट्राइबल कम्युनिटी है उनके बारे में कोई बात नहीं करते हैं। कोई डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट अगर लगाना है तो आप लोग को देखने को मिलेगा, बस डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट लगा देते हैं, ये नहीं देखते कि भाई जो लोग उस एरिया में रह रहे हैं उनका क्या करना है। मूवी देखी है आप लोगों ने अवतार, पहले वाली जो मूवी थी अवतार, जो उसके बारे में बात करूं, जो जंगल के बारे में बात करती है। अभी क्या हुआ, no Maoist including six women जो है ये दंतेवाड़ा में एक ऑपरेशन के तहत में यहाँ पर इनकी जान चली गई। हमारे देश के अंदर में अभी अमित शाह जी के द्वारा ये बोला गया था कि मार्च 2026 तक हम लोग Naxalism को एलिमिनेट कर देंगे अपने देश के अंदर से। तो क्या रियलिटी में ये एलिमिनेट किया जा सकता है? हमारे देश के अंदर में कहां कहां पर ये फैला हुआ है आज की डेट में अगर देखोगे, ये काफी लार्ज स्केल पर झारखंड और छत्तीसगढ़ वाले एरिया में देखने को मिलेगा। बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट पहले अफेक्ट हुआ करते थे, पर आज के डेट में अफेक्ट जो है वो यहाँ पर कम हो गए हैं। सिचुएशन क्या है यहाँ पर, ये लोग होते कौन है, निकल कर कहां से आते हैं? पुराने टाइम पर हमारे देश के अंदर में अंग्रेज हुआ करते थे, लगभग 200 साल तक रूल करके गए। जब अंग्रेजों ने 200 साल तक रूल किया तो सिचुएशन ये बनी कि भाई साहब उन्होंने लोगों की जमीनें खरीद ली, यहाँ पर लोगों को जबरदस्ती अपना मजदूर बना के रखा गया, उनको कोई भी अधिकार नहीं दिए गए। अब जैसे ही देश आजाद हुआ वही पैटर्न फॉलो किया गया हमारे देश के अंदर में कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के द्वारा। कई सारी जगह पर प्रोजेक्ट लगाए गए, यहाँ पर इन लोगों की जमीन खरीद ली, प्रॉपर रिहेबिलिटेट भी नहीं किया गया। इसी के साथ में कई सारे बिजनेसमैन को यहाँ पर जमीन दे दी गई प्रोजेक्ट लगाने के लिए। फिर से यहाँ पर जो है इन पर्टिकुलर जो फॉरेस्ट एरिया में रहने वाले लोगों को कंसीडर नहीं किया गया। तो इसकी वजह से सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये निकल कर आई कि भाई ये लोगों ने अपने अधिकार लेने के लिए हथियार उठाने स्टार्ट कर दिए। पुराने समय में आप लोगों ने देखा होगा अमरीश पुरी की मूवी आया करती थी, याद है? अमरीश पुरी की मूवी आया करती थी, भाई साहब ठाकुर साहब हुआ करते थे अमरीश पुरी। तो वो कंडीशन आप लोगों को देखने को मिला करती थी और वो भाई साहब जबरदस्ती काम करवाया करते थे। तो ऐसी ही कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती थी इन एरिया के अंदर में, जिसकी वजह से इनको हथियार उठाने के लिए मजबूर होना पड़ गया। और पूरे देश के अंदर में इन्होंने बोला ना तो संविधान को मानेंगे, ना लॉ एंड ऑर्डर को मानेंगे, ना गवर्नमेंट को मानेंगे, अपनी गवर्नमेंट अपना संविधान अपने कानून खुद से बनाएंगे। इसके चलते दिक्कत यहाँ पर होने लगी। कई बार इनको आप लोगों को देखने को मिलेगा हमारे देश की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ में झड़प होती नजर आती है और दोनों तरफ से जान जाती हुई नजर आती है, जो कि दुखद घटना होती है जब ऐसे इंसिडेंट निकल कर आते हैं। अब ये जो पर्टिकुलर ऑपरेशन है ये आप लोगों को देखने को मिला दंतेवाड़ा और बीजापुर डिस्ट्रिक्ट है छत्तीसगढ़ के अंदर में ये इंसिडेंट देखने को मिला। और सबसे बड़ी बात है इसमें महिलाएं भी काफी लार्ज स्केल पर इंक्लूड होती हैं। तो नाइन लोगों की यहाँ पर जान गई।
जो सिक्योरिटी फोर्स है जो इसके अंदर में एक तरीके से केस चलाती हुई नजर आती है, इस तरीके के डील करती हुई नजर आती है इस तरीके से इसको, तो यहाँ पर याद रखना सीआरपीएफ, इसीलिए इसको सबसे डेंजर पुलिस फोर्स माना जाता है, क्योंकि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स ये एक पैरामिलिट्री फोर्स है हमारे देश के अंदर में जो कि इस तरीके के ऑपरेशन को डील करती है। और डिस्ट्रिक्ट रिजर्व गार्ड जो है ये यहाँ पर बस्तर वाले रीजन के, इनके साथ ही मिलकर इनके द्वारा ये काम किया गया। ये माओइस्ट ग्रुप जो है इनको टारगेट किया गया, बेसिकली आइडेंटिफाई किए गए थे यहाँ पर पहले इनको अलग-अलग बेसिकली कंपनीज के द्वारा, और फिर यहाँ पर इनको डील किया गया। टाइमलाइन जो थी यहाँ पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। फायरिंग स्टार्ट हुई थी सुबह दस बजे से और लगभग यहाँ पर ये एक डेढ़ बजे तक चली, जिसमें यहाँ पर इन नौ लोगों को जो है ये यहाँ पर एक तरीके से इनकी जान ली गई। ये कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर ये निकल कर आती है कि आखिर इनके पास में हथियार आते कहाँ से। तो आर्म्स एंड एम्यूनिशन जो रिकवर किए गए यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं, ये यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ आर्म्स एंड जो यहाँ पर ये, ये यहाँ पर सेल्फ लोडेड राइफल थी यहाँ पर लगभग तीन सौ तीन के करीब, बारह बोर राइफल थी, तीन सौ पंद्रह के करीब बोर राइफल और दूसरे मतलब ग्रेनेड थे यहाँ पर, दूसरे और मटेरियल थे दुनिया भर के। मतलब सोच के देखो कि यहाँ पर इनको इतने ज्यादा हथियार सप्लाई किए कहाँ से जाते हैं। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कई बार तो ये माना जाता है कि बाहर से भी हमारे देश के अंदर में चीजों को खराब करने के लिए, हमारे देश का माहौल बिगाड़ने के लिए बाहर से भी कई बार सपोर्ट मिलती हुई नजर आती है, ये बातें बोली जाती है। सिक्योरिटी फोर्स जो है वो कंटिन्यूअस सर्च ऑपरेशन करती है इस तरीके की सिचुएशन को डील करने के लिए, और सेफ्टी और सिक्योरिटी जो पर्सनल की है वो भी यहाँ पर जरूरी रहती है। तो उसमें भी यहाँ पर ऑपरेशन में कई सारे जो पर्सनल है उनकी भी जान जाती है। रिसेंट के टाइम में अगर आप लोग देखोगे, खासकर लास्ट वीक में जो वुमेन माओइस्ट हैं वो काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर देखने को मिली। तो सिक्योरिटी फोर्स ने यहाँ पर थ्री वुमेन को भी यहाँ पर गन डाउन किया इन पर्टिकुलर रीजन के अंदर में। तो ये चीजें समझ सकते हैं। और कई बार तो ये देखा जाता है कि किस सीजन में काम करते हुए नजर आते हैं, खासकर मानसून का सीजन जो रहता है, अगर जंगल में आप लोग जाओगे बारिश होती नजर आएगी, दिक्कतें देखने को मिलेगी। आप लोगों ने मूवी देखी होगी अभी जो मोनिक शाह की मूवी आई, उसमें उन्होंने क्या बोला था कि अगर अभी हम लोग लड़ाई करेंगे तो मानसून की वजह से दिक्कतें हम लोग को देखने को मिल सकती हैं यहाँ पर, ठीक है। इधर से भाई साहब इंडिया के अंदर में दबा के मानसून रहता है, बांग्लादेश के अंदर भी मानसून रहता है, तो यहाँ पर उस टाइम पर फाइट करना जो है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगा। जैसे ही बारिश वाला मौसम जो है ये चला जाएगा तब चीजों को लेकर यहाँ पर डील किया जा सकता है। अगर बात करें फिलहाल के टाइम पर भी, अमित शाह जी बोल रहे थे हमारे होम मिनिस्टर कि दो हज़ार छब्बीस तक हम लोग यहाँ पर ये पर्टिकुलर सिचुएशन को डील कर लेंगे। पर लेकिन अगर आज की डेट में आप लोग देखो कैजुअलिटी और जो अरेस्ट अभी देखने को मिले दो हज़ार चौबीस में, तो एक सौ तिरपन नक्सल जो है उनकी जान जा चुकी है। इसी के साथ में आप लोग को छह सौ उनहत्तर अरेस्ट किए जा चुके हैं, छह सौ छप्पन उन्होंने सरेंडर कर दिया है यहाँ पर। तो इंप्रूव हुई है कंडीशन, ऐसी बात नहीं है, पर लेकिन क्या इतनी इंप्रूव हो गई है कि हम लोग बोल दे कि दो हज़ार छब्बीस तक हम लोग यहाँ पर जो Naxalism है उसको खत्म कर देंगे? तो अगर ऐसा होता है तो ये देश की सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप होगा, क्योंकि ये कोई ऐसा नहीं कि आज से ही चला हुआ रहा है, इसकी हिस्ट्री आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसलिए हिस्ट्री में बताता हूं क्योंकि सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ से कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है।
और यहाँ पर कहां से निकल कर आया ये मुद्दा मैं आप लोगों को बताता हूं। इसके लिए नक्सल वर्ड इस्तेमाल किया जाता है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भी वर्ड इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, और माओइस्ट वर्ड भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो नक्सल यूज कर ले, माओइस्ट यूज कर ले या लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यूज कर ले एग्जाम के अंदर में, तो ये समझना भाई इन्हीं के बारे में बात की जा रही है, यानी कि एक ही इंसान के कई नाम है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है ये पॉपुलरली माओइस्ट बोला जाता है वर्ल्ड वाइड। यहाँ पर जो माओइज्म चलता है चाइना के अंदर में तो उसकी टेंडेंसी से अफेक्टेड माना जाता है। हमारे देश के अंदर में इसको नक्सलाइट एरिया को बोलते हैं बेसिकली। क्यों? क्योंकि ये टर्म जो है Naxalism ये हमारे देश से निकल कर आती है। विलेज था नक्सलबारी वेस्ट बंगाल के अंदर में, जहां पर इंसिडेंट देखने को मिलता है जिसमें यहाँ पर जो लोकल लैंडलॉर्ड के खिलाफ यहाँ पर आवाज उठाई जाती है। और ये आप लोगों को देखने को मिलेगा 1967 में। यहाँ पर ये काम किया गया कनु सन्याल और इसी के साथ में जगन संथाल के द्वारा। इनके द्वारा यहाँ पर जो लैंडलॉर्ड है तो यहाँ पर उनसे अपने अधिकार छीने गए, उसके चलते इनके द्वारा हथियार उठाए गए और कई सारे जो अमरीश पुरी टाइप के लोग थे उनको मौत के घाट उतारा गया। तो वहां से ये मूवमेंट जो है वो आग पकड़ना स्टार्ट किया और फिर पूरे के पूरे ईस्टर्न इंडिया में ये फैलना स्टार्ट हो गया। अगर ध्यान से आप लोग मैप को देखोगे, ये हो गया वेस्ट इंडिया, ये हो गया ईस्ट इंडिया। तो ईस्टर्न इंडिया में ये ज्यादा दिक्कतें देखने को मिलती है। तो ईस्टर्न इंडिया में ये काफी लार्ज स्केल पर आप लोगों को यहाँ पर फैलता हुआ नजर आया। तो इसके चलते छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश वाला रीजन, अभी तो आप लोग तेलंगाना को अलग बोल देते हो, पर लेकिन उस टाइम पर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश एक ही जगह इंक्लूड थे। तो इस रीजन में ये हरकतें आप लोगों को देखने को मिलती हैं। यहाँ पर नक्सल जो सपोर्ट किए गए माओइस्ट, कई बार देखो आप लोग ऐसा नहीं बोल सकते कि यहाँ पर ऐसी ही चीजें हो जाएंगी, कोई ना कोई पॉलिटिकल सपोर्ट जो है, आइडियोलॉजी जो है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी कि कोई ना कोई बैकएंड से सपोर्ट प्रोवाइड कराता हुआ नजर आएगा। इसकी वजह से यहाँ पर ये चीज देखने को मिलती है। और चाइना में जैसे मैंने बोला यहाँ पर ये माओ त्से तुंग, ये यहाँ पर बेसिकली ये कम्युनिज्म के एक तरीके से ये एक जनक माने जाते हैं उसको सपोर्ट करने वाले। तो कई बार ऐसा होता है कि जब इंसर्जेंसी होती है हमारे देश के अंदर में, जब आप लोग नॉर्थ ईस्ट के अंदर में भी आप लोग ये चीजें देखोगे, कई बार चाइना की तरफ से सपोर्ट आती हुई नजर आती है, म्यांमार की तरफ से यहाँ पर चीजें इस तरीके से देखने को मिलती है। तो मुद्दा ये निकल कर आता है कि क्या रियलिटी में ये हमारे देश के लिए खतरा नहीं है अगर हम लोग इस तरीके की चीजों को लेकर चलते हैं कि बाहर से कहीं से सपोर्ट मिल रही है, हथियार दिए जा रहे हैं, आखिर इतने बड़े बड़े हथियार इनके पास में आए कहां से? तो कोई ना कोई तो सपोर्ट कर रहा होगा। पर लेकिन ये देखने से पहले कि इनके पास में हथियार क्यों आए, हम लोग को ये देखने को मिलेगा कि ये हथियार आखिर इनको उठाने क्यों पड़ गए। क्योंकि कल को चलकर मान लीजिए आप लोग एक आज की डेट में देख लो, जैसे कि कोई भी आप लोग सिलेक्शन होता है तो आप लोगों को छत्तीसगढ़, झारखंड यहाँ पर मिल सकता है आसानी से। अभी एसएलवी फैमिली मेंबर जो अर्णव है वो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। बताइए कहां पर है, मैंने आप लोगों को बताया भी था, छत्तीसगढ़ में या झारखंड में है। यानी कि नक्सल अफेक्टेड स्टेट ही उनको यहाँ पर एज ए कैडर के तौर पर मिला है। तो आप लोग समझ सकते हैं, जबकि वो रहने वाले जो हैं वो उत्तर प्रदेश के हैं, तो कैडर मिल गया उनको यहाँ पर नक्सल अफेक्टेड एरिया। तो कल को चलकर आप लोग एक आईएएस बनोगे तो हो सकता है कि जो इंसिडेंट आप लोगों को देखने को यहाँ पर मिल रहा है, ये आप लोगों के डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल जाए, क्योंकि कोई ना कोई तो यहाँ पर डीएम होगा ना, तो भाई कोई ना कोई तो आईपीएस ऑफिसर होगा ना यहाँ पर। तो इसलिए यहाँ पर आप लोग भी यहाँ पर इन चीजों को समझते हुए नजर आओगे जब आप लोग यहाँ पर जाकर पार्टिसिपेट करोगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो इसके बारे में अगर मैं बात करूं यहाँ पर, तो सबसे पहली बात तो यह है कि जो ट्राइबल कम्युनिटी है उनके बारे में कोई बात नहीं करते हैं। कोई डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट अगर लगाना है तो आप लोग को देखने को मिलेगा बस डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट लगा देते हैं, ये नहीं देखते कि भाई जो लोग उस एरिया में रह रहे हैं उनका क्या करना है। मूवी देखी है आप लोगों ने अवतार, पहले वाली जो मूवी थी अवतार, जो उसके बारे में बात करूं, जो जंगल के बारे में बात करती है, मूवी देखिएगा आप लोगों को समझ में आएगा किस तरीके से यहाँ पर ट्रीटमेंट किया जाता है। तो यहाँ पर ये चीज आप लोग समझना। तो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है 1980 के, बाद में अमेंडमेंट भी किया गया 2006 में लाकर इनको, पर लेकिन इसमें ट्राइबल कम्युनिटी के किस तरीके से वो रहेंगे, वो इफेक्ट होंगे, माइनिंग ऑपरेशन आप लोग चला रहे हो, कोई भी डेवलपमेंट का काम कर रहे हो, तो आप लोग यहाँ पर उनको कंसिडर ही नहीं करते हो कि भाई साहब ये भी लोग यहाँ के रहने वाले हैं क्या। इजिली टारगेट किया जाता है यहाँ पर माओइस्ट को यहाँ पर, ठीक है। आप लोगों को देखने को मिलेगा इनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है, क्या क्या कंडीशन है यहाँ पर। कोई भी बहला फुसला सकता है कि भाई तुम्हारी लाइफ सुधार देंगे, तुमको जिंदगी में ये चीज दिला देंगे, तो कोई भी बहला फुसला कर ले जाता है और भाई ये चले भी जाते हैं क्योंकि परिवार की जिंदगी सुधारने की बात आती है। तो गैप जो है यहाँ पर, ये सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम जो है ये बड़ा तगड़ा देखने को मिलेगा। एक तरीके से कहीं ना कहीं इसमें आप लोग को इनके बच्चों को एजुकेशन नहीं मिल पा रही है, हेल्थ के लिए फैसिलिटी नहीं मिल पा रही है, फीमेल जो है वो अलग से आज के डेट में प्रॉब्लम झेलती हुई यहाँ पर नजर आती है। सोच के देखो यहाँ पर जो इंसान अगर नक्सल अफेक्टेड एरिया के साथ में यहाँ पर कनेक्टेड हो गया तो उसकी जिंदगी कैसी होगी, आप लोग अंदाजा लगा लो यहाँ पर। तो इसके चलते यहाँ पर कई बार दिक्कतें देखने को मिलती हैं। एब्सेंस यहाँ पर टेक्निकल इंटेलिजेंस और फाइट करना यहाँ पर टफ रहता है यहाँ पर, तो इसलिए भी यहाँ पर जो सब जो हमारी जो सिक्योरिटी टीम है वो भी काम नहीं कर पाती है। इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, ये बहुत बड़ी दिक्कत है यहाँ पर। गांव में कहीं पर भी अगर जाओ तो मोबाइल का कनेक्शन नहीं देखने को मिलेगा, टावर नहीं देखने को मिलेगा। तो सोच के देखो जहां मोबाइल नहीं है, जहां कनेक्शन नहीं है इंटरनेट का, वहां पर क्या उनको पता रहेगा कि देश दुनिया में क्या चल रहा है। वो कट गए भाई साहब दुनिया से एकदम, आप लोग ऐसा बोल सकते हो। इसी के साथ में यहाँ पर एक एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिफॉर्म के बारे में बात करते हैं वो भी प्रॉपर आप लोगों को यहाँ पर स्टेप लेते हुए नजर नहीं आते हैं। एक मूवी आई थी न्यूटन करके, जिसमें राजकुमार राव की मूवी थी। किस किसने वो मूवी देखी है उसमें देखना आप लोग यहाँ पर नक्सल अफेक्टेड एरिया में इलेक्शन कंडक्ट कराने की बात की जाती है तो क्या सिचुएशन झेलनी पड़ती है उसके अंदर मूवी के अंदर बड़े खूबसूरत तरीके से दिखाया गया। उसको देखिएगा आप लोगों को समझ में आएगी। मूवी जो है ना, आप लोग एक बात देखना, जो भी मूवीज होती है ना वो समाज का चेहरा होती है। जिस समाज में आप लोग रह रहे होते हो उसका आईना आप लोगों को दिखाती है। पुराने टाइम पर जो मूवी आया करती थी वो जमींदारी सिस्टम के ऊपर में देखने को मिलती थी आप लोगों को, ठीक है, भिखारी और गरीबीपन के सिस्टम के बारे में देखने को मिलती थी। तो वो मूवीज आप लोग उस टाइम का आईना दिखाती थी। वैश्यवृत्ति प्रोस्टिट्यूशन के ऊपर में कई सारी मूवीज बनी हुई है पास्ट में भी, तो उस टाइम पर क्या कंडीशन थी वो चीजें यहाँ पर दिखाती थी।
सेम आज की डेट में जो मूवी आ रही है वो आज का परिदृश्य दिखा रही है समाज के अंदर में कि समाज का विचार कैसा है, किस तरीके से समाज जा रहा है। तो टाइम टू टाइम जो मूवीज हैं वो आप लोग को दिखाते हुए नजर आती हैं, पर सारी मूवीज नहीं, कुछ ही मूवीज होती हैं जो रियलिटी दिखाती हैं। तो यहाँ पर सेम कंडीशन आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसलिए जरूरी है कि चीजों को इंप्रूव करना। क्या सरकार ने इसके लिए काम किया? जी हाँ, गवर्नमेंट के कई सारे इनिशिएटिव हैं। इन्होंने द्वारा ग्रे हंट ऑपरेशन चलाया गया था 1989 में, जिसमें यहाँ पर एंटी नक्सल फोर्स इनके द्वारा यहाँ पर क्रिएट की गई इसको रोकने के लिए। ऑपरेशन जो ग्रीन हंट चलाया गया फिर 2009-10 में, जिसमें इन्होंने यहाँ पर सिक्योरिटी फोर्स को डिप्लॉय किया नक्सल अफेक्टेड एरिया में ताकि चीजों को डील किया जा सके। इसी के साथ में रिसेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट ऑपरेशन है ये दो है, इनका नाम जरूर याद रखिएगा कि कैसे कैसे हम लोगों ने चलाया। एस्पायरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम चलाया गया 2018 में, जिसमें इन एरिया के अंदर में एजुकेशन, इंफ्रास्ट्रक्चर, हेल्थ सर्विस, ये इंटरनेट सर्विस या रोड सर्विस, ये सारी चीजों को प्रोवाइड कराने की बात की गई ताकि चीजों को डील किया जा सके। ठीक है, जो भी एक जिंदगी जीने के लिए आवश्यकता है तो उन आवश्यकताओं की पूर्ति की गई इसके अंदर में, ये चीजें स्टार्ट की गई। ठीक है, इसी के साथ में यहाँ पर अगर बात करें, ये काफी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इसके ऊपर तो आप लोग स्टार लगा लेना, ये आप लोगों से डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, जिसका नाम है समाधान। यानी कि नक्सल अफेक्टेड एरिया को सॉल्यूशन निकालने के लिए समाधान का इस्तेमाल यहाँ पर किया गया। इसका मतलब होता है स्मार्ट, ए का मतलब होता है एग्रेसिव स्ट्रेटजी। स्मार्ट लीडरशिप होनी चाहिए जो यहाँ पर नक्सल अफेक्टेड एरिया के साथ में डील करेंगे। एग्रेसिव स्ट्रेटजी होनी चाहिए, यानी कि उनके सोचने से पहले आप लोग काम करके निकल जाओ। ठीक है, इसी के साथ में मोटिवेशन एंड ट्रेनिंग होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि जो सिक्योरिटी फोर्स है उनको डर लगने लगे कि यार हम जाएंगे तो हम ही मारे जाएंगे। तो इन चीजों को आप लोगों को समझना पड़ेगा। साथ ही साथ में इंटेलिजेंस होनी चाहिए कि भाई कहां पर हरकतें चल रही है, कहां पर हरकत है, उसको डील किया जा सके। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है प्रॉपर डैशबोर्ड बनाया जा रहा है कि परफॉर्मेंस कैसी चल रही है, क्या रिजल्ट निकल कर आ रहे हैं। तो ये बिल्कुल ऐसे से आप लोग टेस्ट सीरीज लगाते हो कि भाई इस टेस्ट में ये मार्क्स हैं, ये सब्जेक्ट के क्वेश्चन गलत हो गए, तो टेस्ट सीरीज लगाना तो वो सबके एक तरीके से सब लगा लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। पर लेकिन असली टेस्ट सीरीज वो लगाता है जो उसको प्रॉपर एनालिसिस करता है। अगर कोई टेस्ट आप लोग दो घंटे में दे रहे हो तो कोशिश करो चार से पांच घंटे उस टेस्ट को एनालिसिस करने में दो। जो लेवल की प्रिपरेशन आप लोगों की होगी ना, आप लोग उसको किसी चीज के साथ में कंपेयर नहीं कर पाओगे, वो लेवल आप लोगों का अपना देखने को मिलेगा। पर लेकिन दो घंटे में पेपर लगाना और एक घंटे आधे घंटे में टेस्ट निपटा देना, इसका कोई मतलब नहीं बनता है। इसको कहते हैं टाइम पास करना और दिल को तसल्ली देना। तो इससे अच्छा ना ही दो तो फिर ज्यादा बेटर है। ठीक है, तो इसलिए टेस्ट सीरीज अगर लो भी हो, कोई अटेम्प्ट कर रहे हो, चाहे पुराने क्वेश्चन पेपर UPPSC का अटेम्प्ट कर रहे हो, तो एटलीस्ट तीन से चार घंटे एनालिसिस करने में उसको जरूर लगाओ। ठीक है, यही बात बोली गई है कि एनालिसिस करो अपनी परफॉर्मेंस का और क्या रिजल्ट आ रहे हैं उन एरिया में फोकस करो। टेक्नोलॉजी का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल करो। आज की डेट में आप लोगों के पास में टेक्नोलॉजी है, यूट्यूब है आप लोगों के पास में आज के डेट में, एप्लीकेशन है आज के डेट में, दुनिया भर के आप लोगों के पास में गूगल वगैरह इंजन है, सब इस्तेमाल करते हो आराम से। ठीक है, इसी के साथ में यहाँ पर प्रॉपर एक्शनेबल थिएटर कमांड होना चाहिए। कहीं ना कहीं जैसे नहीं इस एरिया को किस तरीके से डील करना है उसके लिए प्रॉपर एक सिस्टम होना चाहिए, दूसरे एरिया के बारे में अलग से। तो सही तरीके से हर चप्पल अलग अलग इंसान के पैर में फिट होती है, एक ही चप्पल सबके पैर में फिट नहीं कर सकते, तो उसी हिसाब से चलो। और इसी के साथ में जो यहाँ पर जो माओइस्ट कम्युनिटी है, आखिर वो इतनी बड़ी बड़ी बंदूकें ला कहाँ से रहे हैं, तो उसके साथ में समझो, उसके साथ में डील करो, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत ये निकल कर आती है कि कोई ना कोई तो फाइनेंस कर रहा है ना, तो इस फाइनेंस को आप लोग देखो यहाँ पर, ठीक है। तो ये समझो यहाँ पर। इसी के साथ में यहाँ पर वन स्टेप सॉल्यूशन जो लेफ्ट जो विंग एक्सट्रीमिज्म के हिसाब से आप लोग बात करोगे यहाँ पर, तो नक्सल वायलेंस कंट्री में ड्रॉप हुए हैं, ये अच्छी बात है। 2009 से लेकर 2021 में अगर बात करोगे 70% आप लोगों को यहाँ पर कम होते हुए नजर आ रहे हैं। सिमिलरली अभी अगर आप लोग देखोगे सिविलियन और सिक्योरिटी फोर्स की जो जान जाती थी उसमें भी काफी कमी आ गई है। 2010 में 1000 लोगों की जान जा रही थी, अभी 2021 में एक लोगों की जान जा रही है। हालांकि फिर आगे चल के थोड़ा सा अभी इंक्रीज हो गया, पर लेकिन छत्तीसगढ़ जो है उसमें टॉप कैटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगा देश के अंदर में, और झारखंड दूसरे नंबर पर। तो छत्तीसगढ़ और झारखंड में सबसे ज्यादा खतरनाक सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिलती है, तो इसके ऊपर में काम करना जरूरी है। और ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है कि जितना बोलूं उतना कम है। रीजन क्या है खुद देख लो यहाँ पर। ये क्वेश्चन पूछे गए आप लोगों से मेंस में 2015 में पूछ लिया गया आप लोगों से इस पर्टिकुलर क्वेश्चन इसके बारे में, 2018 में पूछ लिया, फिर यानी कि तीन साल बाद आप लोगों से इसके बारे में आप लोगों से पूछ लिया कि भाई साहब लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में। फिर 2020 में पूछ लिया, फिर सेम कंडीशन आप लोगों से यहाँ पर कि किस तरीके से लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में आप लोग देखते हैं। तो मतलब ये आप लोगों का मेंस के लिए तो बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और जो ये स्ट्रेटजी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई है ये प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसलिए इसको आप लोग अटेम्प्ट करने की कोशिश जरूर करिएगा। और ऑलरेडी ये जो आप लोग का आंसर राइटिंग ग्रुप है जहां पर मॉडल आंसर आप लोगों को मिलते हैं, इसके प्रॉपर आंसर आप लोगों को वहां पर दिए जा चुके हैं, ठीक है। फिर से क्वेश्चन पोस्ट कर दिया जाएगा, सर्च कर लेना। टोटल मिलाकर लगभग साढ़े चार सौ के करीब मॉडल आंसर आप लोग यहाँ पर मिल चुके हैं अब तक। अगर अभी भी आप लोग कनेक्ट करोगे तो सोच के देखो आप लोग यहाँ पर साढ़े चार सौ तो हो गए, आगे भी आते रहेंगे। अगर आप लोग यहाँ पर आज की डेट में इसके साथ में कनेक्ट करते हो तो पुराने भी सारे मॉडल आंसर आप लोग इसके बेसिकली एक्सेस कर सकते हो, तो इसको आप लोग जरूर कनेक्ट करिए। आप लोग इसको जाकर वेब एप्लीकेशन के थ्रू भी आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें आप लोग एटलीस्ट लिखने का तैयारी करोगे तभी जाकर आप लोग चीजों को डील कर पाओगे, वरना तो फिर वही है कि मन को तसल्ली देने वाली बात है कि तैयारी कर रहे हैं, ऐसे तैयारी नहीं हुआ करती, तो प्रॉपर तैयारी करो। तो क्या आप लोगों को लगता है इसके बारे में 2026 तक मार्च के महीने तक हमारे देश के अंदर में हम लोग नक्सल अफेक्टेड एरिया को एलिमिनेट कर देंगे? आप लोगों की क्या राय है, येस या फिर नो? कौन आप लोगों में से अब तक ये चीज जानते थे जो बताइए, किस किसने किस किस का रिवीजन हुआ है या किस किस को पता था इसके बारे में आप लोग बताइए। देखता हूं कि आप में से कितने ऐसे हैं जो कि लंबे समय से कनेक्ट है, क्योंकि पहले भी ये बातें मैं डिस्कस कर चुका हूं, ठीक है। टॉपिक कैसा लगा अपना फीडबैक जरूर देना, जिससे कि मुझे पता चलता रहे कि हाँ आप लोगों को सारी चीजें प्रॉपर समझ में आ रही है, ठीक है।